सो हेलो गाइज, आज मैं आपके लिए कुछ प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए Antonyms के क्वेश्चन लेकर आया हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है ग्रेजुअल। ग्रेजुअल का हमें बताना है कि Antonyms कौन सा होगा। ए ऑप्शन एब्रप्ट होगा, बी ऑप्शन रेगुलर होगा, या फिर सी ऑप्शन जेंटल होगा, या फिर डी ऑप्शन स्लो होगा। देखिए ग्रेजुअल का मीन्स होता है कि धीरे धीरे, किसी चीज़ को धीरे धीरे करना। तो इसका आंसर हो जाएगा वो ए ऑप्शन हो जाएगा एब्रप्ट। एब्रप्ट मीन्स सडन और अनएक्सपेक्टेड, मीन्स इसको सडन करना या अनएक्सपेक्टेड करना, उसको हम क्या बोलेंगे, एब्रप्ट बोलेंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए। रेगुलर होगा नहीं, क्योंकि रेगुलर मीन्स होता है धीरे धीरे। जेंटल मीन्स होता है सज्जन कोई व्यक्ति होता है ना, उसको उसको जेंटल बोलते हैं हम। स्लो मीन्स भी धीरे होता है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। सीज। सीज का हमें बताना है कि Antonyms कौन सा होगा। सीज मीन्स होता है किसी चीज़ को स्ट्रांगली होल्ड करना, मजबूती से किसी चीज़ को पकड़ना है, या फिर जब्त करना भी होता है। जैसे गवर्नमेंट किसी चीज़, किसी प्रॉपर्टी को जब्त कर लेती है, उसको भी सीज करना बोलते हैं। तो स्ट्रांगली होल्ड ऑफ समथिंग होता है। कैच मीन्स पकड़ना, तो ये नहीं होगा, नहीं होगा। ग्रेब मीन्स होता है किसी चीज़ को पकड़ना, तो ये भी नहीं होगा। लूजन इसका आंसर हो जाएगा। तो इसका सीज का आंसर क्या होगा, सी लूजन। स्नेच भी नहीं होगा, स्नेच मीन्स होता है किसी चीज़ को छीनना किसी से, तो तो इसका आंसर क्या होगा, लूजन। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर थ्री है प्यूट्रीफाई। हमें बताना है कि प्यूट्रीफाई का Antonyms कौन सा होगा। ए ऑप्शन डीकम्पोज होगा, बी ऑप्शन कंटेमिनेट होगा, या सी ऑप्शन डिस्ट्रॉय होगा, या फिर डी ऑप्शन कंबाइन होगा। देखिए प्यूट्रीफाई मीन्स होता है डिकम्पोज, किसी चीज़ का खराब हो जाना, सड़ जाना, गल जाना को हम प्यूट्रीफाई बोलते हैं, मीन्स डिकम्पोज होगा। तो डिकम्पोज तो इसका सिनोनिम्स हो गया, तो ये होगा नहीं। कंटेमिनेट किसी चीज़ को होता है प्रदूषित करना, दूषित करना, किसी को गंदा करना को हम कंटेमिनेट बनना बोलते हैं, तो ये भी नहीं होगा। डिस्ट्रॉय भी होता है किसी चीज़ को नष्ट करना होता है, तो ये भी इसका आंसर नहीं होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, कंबाइन, कंबाइन करना किसी चीज़ को, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी। अगला ऑप्शन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है होप है। होप का हमें बताना है कि Antonyms कौन सा होगा। देखिए होप मीन्स होता है किसी चीज़ की हमें आशा करना, किसी चीज़ की उम्मीद करना कि ये काम हो जाएगा। तो पहला ऑप्शन है चांस, ये भी नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन करेज, करेज मीन्स होता है बहादुरी, साहस, तो ये भी नहीं होगा। सी ऑप्शन है ऑप्टिमिज, ऑप्टिमिज्म मीन्स, ऑप्टिमिज्म भी मीन्स होता है होप सी होता है, तो सिनोनिम्स हो गया होप का ही, तो ये भी नहीं होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, डाउट। यानी आपको किसी चीज़ की होप है, उम्मीद है, और इसका आंसर Antonyms क्या होगा, डी, डाउट, उस क्या हो, संदेह होना उस चीज़ के ऊपर। तो इसका चार का आंसर क्या होगा, फोर।
तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। पोम्पस। पोम्पस मीन्स होता है जो दिखावटी होता है, जो आडंबरपूर्ण होता है, जो शोवी पर्सन होता है ना, जो शो करता है कि मेरे पास ये है, मैं दूसरे से इतना अच्छा हूँ या दूसरे से ज़्यादा ज़्यादा इंपॉर्टेंट हूँ, तो उसको हम पोम्पस बोलते हैं। तो चलिए देखते हैं कि पोम्पस का कौन सा Antonyms होगा। हम्बल होगा, हो सकता है इसका आंसर। बी सोवी, सोवी मीन्स होता है कि जो शो करता है, तो ये जो सिनोनिम्स हो गया पोम्पस का, तो ये नहीं होगा। फ्लाउंटिंग भी मीन्स होता है कि जो शो शो करे, तड़क भड़क दिखाए, तो ये आंसर भी सी भी नहीं होगा। डी है बोस्टफुल। बोस्टफुल मीन्स होता है किसी की प्रशंसा करना समथिंग, तो ये भी नहीं होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हम्बल हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है वाइड स्प्रेड। वाइड स्प्रेड का बताना है कि हमें सिनोनिम्स कौन सा होगा। ए ऑप्शन लिमिटेड होगा, बी ऑप्शन जनरल होगा, सी ऑप्शन फेमस होगा या डी ऑप्शन ओवरऑल होगा। तो देखिए वाइड स्प्रेड मीन्स होता है कि जो बहुत ज़्यादा क्षेत्र में फैला हो, विस्तृत हो, तो उसके लिए हम C option limited, A option limited का यूज करते हैं। तो इसका आंसर ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, लिमिटेड। जनरल का मीन्स होता है सामान्य, ये होगा नहीं। फेमस मीन्स होता है कि कोई व्यक्ति प्रसिद्ध होना, किसी किसी चीज़ का प्रसिद्ध होना, तो ये भी नहीं होगा। डी ओ मीन्स होता है ओवरऑल, तो ये भी इसका आंसर नहीं होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन लिमिटेड हो जाएगा। वाइड स्प्रेड मीन्स जो विस्तृत रूप से फैला हो, लिमिटेड मीन्स जो संक्षिप्त हो, एक चीज़ एक जहाँ तक एक सीमा तक लिमिटेड हो, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है टॉक्सिक। टॉक्सिक का हमें बताना है कि कौन सा Antonyms होगा। देखिए टॉक्सिक मीन्स होगा जहरीला, तो पहला जो ऑप्शन है वो है हार्मफुल, दूसरा ऑप्शन है लीथल, तीसरा ऑप्शन है विनोमस एंड चौथा ऑप्शन है हेल्थी। तो देखिए टॉक्सिक मीन्स होता है पॉइजनस, जहरीला, हार्मफुल, तो हार्मफुल, विनोमस, विनोमस मीन्स होता है जहरीला, और लीथल, ये सब क्या है, टॉक्सिक के सिनोनिम्स हैं। ओनली एक ही Antonyms है इसका, वो है डी ऑप्शन हेल्थी। तो टॉक्सिक का जो आंसर होगा वो होगा डी ऑप्शन हेल्थी। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है question number eight, invade. Invade means होता है किसी पे आक्रमण करना, हमला करना, अटैक करना, असल्ट करना। तो अटैक, असल्ट और सीज ये क्या होते हैं, ये सिनोनिम्स हैं, इन्वेड के सिनोनिम्स हैं, और इनका एक ही Antonyms दिख रहा है वो है सरेंडर। सरेंडर मीन्स आत्मसमर्पण करना, इन्वेड मीन्स होता है आक्रमण करना। तो इसका जो आंसर होगा वो सी ऑप्शन सरेंडर हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है हार्मोनी। हार्मोनी का हमें बताना है कि कौन सा Antonyms होगा। तो पहला ऑप्शन है एकॉर्ड, दूसरा ऑप्शन है कॉन्फ्लिक्ट, तीसरा ऑप्शन है एमिटी एंड चौथा ऑप्शन है कॉनकॉर्ड। देखिए एकॉर्ड <clears throat> इसका सिनोनिम्स हो गया एकॉर्ड मीन्स समझौता करना होता है या मित्री मित्रता करना होता है किसी के साथ। कॉनकॉर्ड भी यही होता है। और कन्फ्लिक्ट होता है संघर्ष करना, मुठभेड़ करना, झगड़ा करना। तो इसका आंसर बी ऑप्शन कन्फ्लिक्ट हो जाएगा। एमिटी भी एमिटी मीन्स होता है कि किसी को क्षमा करना, मित्रता करना किसी के साथ। तो इसका आंसर हारमोनी का भी होगा कन्फ्लिक्ट। तो देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन है इलेटेड। इलेटेड का हमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन इसका Antonyms होगा। तो पहला ऑप्शन है थ्रिल्ड, दूसरा ऑप्शन है बी प्राउड, तीसरा ऑप्शन सी है डिप्रेस्ड एंड चौथा ऑप्शन डी है एक्साइटेड। देखिए इलेटेड मीन्स होता है प्रसन्न होना, खुश होना, बहुत ज़्यादा खुश होना। तो थ्रिल्ड भी इसका सिनोनिम्स हो गया। थ्रिल्ड मीन्स बहुत ज़्यादा रोमांचिक, बहुत ज़्यादा खुश। प्राउड मीन्स बहुत ज़्यादा घमंड, बहुत ज़्यादा वो गर्व होना किसी चीज़ के ऊपर, तो ये भी इसका सिनोनिम्स होगा। एक्साइटेड भी यही हो गया। डिप्रेस्ड हो जाएगा इसका आंसर। इलेटेड मीन्स बहुत ज़्यादा खुशी होना, डिप्रेस्ड मीन्स उदासीन होना, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। इलेटेड का जो Antonyms होगा वो सी डिप्रेस्ड होगा। क्वेश्चन फोर्टीन देखते हैं। स्लूर। स्लूर का मीन्स होता है कलंक, बदनामी, या इंग्लिश में कहूँ तो अनफेयर कमेंट और इंसल्ट। सो स्लर मीन्स होता है कलंक या बदनामी। तो देखते हैं कॉम्प्लीमेंट हो सकता है, कॉम्प्लीमेंट होता है मीन्स होता है कि प्रशंसा करना किसी चीज़ की। मिक्सचर होगा नहीं, मिक्सचर मीन्स होता है मिश्रण। इंसल्ट मीन्स होता है कि किसी का अपमान करना, तिरस्कार करना, ये तो इसका सिनोनिम्स हो जाएगा। एसोर्टमेंट, एसोर्टमेंट होता है a group of different things, means विविध या मिश्रित वस्तुएं होती हैं एसोर्टमेंट। तो इसका आंसर ए हो जाएगा कॉम्प्लीमेंट। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। फिफ्टीन क्वेश्चन है हमारा वेवर। हमें बताना वेवर का Antonyms क्या होगा। देखिए वेवर मीन्स होता है <clears throat> टू बिकम वीक और अनसर्टन, यानी हिंदी में अगर मैं कहूँ तो <clears throat> लहराना या डगमगाना, इतना कमज़ोर हो जाना कि अब लहरा के चलना, डगमगा कर चलो। तो हमें बताना है स्टडी, इसका आंसर हो सकता है। टिल्ट, टिल्ट मीन्स होता है, टिल्ट मीन्स झुकना होता है, किसी के आगे झुकना। टू मूव और मेक समथिंग मूव मीन्स झुकना किसी के आगे, तो ये होगा नहीं आंसर। स्वे, स्वे मीन्स होता है धीरे धीरे झूमना है, डोलना है, धीरे धीरे चलना, टू मूव स्लोली, तो ये भी नहीं होगा। स्लेंट, स्लेंट मीन्स होता है तिरछा होना, to be at an angle not vertical और हॉरिजॉन्टल मीन्स तिरछा होना, तो ये भी इसका आंसर नहीं होगा। तो वेवर का जो Antonyms होगा वो स्टेडी हो जाएगा। वेवर्स मीन्स होता है कमज़ोर होना, तो इसका जो डगमगाना, कमज़ोर होना, तो इसका जो Antonyms होगा वो स्टेडी होगा, तो इसका आंसर ए हो जाएगा।
तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर 16 है ऑगमेंट। ऑगमेंट का हमें बताना है कि Antonyms कौन सा होगा। देखिए ऑगमेंट मीन्स होता है किसी चीज़ की, किसी चीज़ में वृद्धि करना, बढ़ोतरी करना, इंक्रीज करना। तो जो इसका Antonyms होगा वो देखते हैं। एक्सटेंड मीन्स भी होता है किसी को बढ़ाना, डेट वगैरह किसी को बढ़ाना, एक्सटेंड करना, वृद्धि करना होता है। तो ये आंसर होगा नहीं, सिनोनिम्स हो गया है तो इसका, तो ये आंसर नहीं होगा। एक्सपेंड भी होता है किसी चीज़ को बढ़ाना या वृद्धि करना या फैलाना, तो ये भी इसका सिनोनिम्स हो गया, तो ये भी इसका आंसर नहीं होगा। सी ऑप्शन है स्प्रेड। स्प्रेड मीन्स भी होता है फैलाना, बढ़ाना, किसी चीज़ को वृद्धि करना, तो ये भी इसका आंसर नहीं होगा क्योंकि ये भी सिनोनिम्स है। तो एक्सटेंड, एक्सपेंड और स्प्रेड तीनों क्या हैं, सिनोनिम्स हैं इसके, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। डी मीन्स है डिमिनिश। डिमिनिश मीन्स होता है किसी को कम करना, घटाना। ऑगमेंट ऑगमेंट मीन्स होता है किसी को बढ़ाना, डिमिनिश मीन्स किसी को कम करना, तो इसका आंसर, इसका Antonyms डी हो जाएगा। सो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है डिवाइडिंग। डिवाइडिंग का हमें Antonyms बताना है। तो देखते हैं, पहला जो ऑप्शन है वो ब्रेकिंग है, दूसरा ऑप्शन है कनेक्टिंग, तीसरा ऑप्शन है वो डिटेचिंग है और चौथा ऑप्शन है वो है पार्टिंग। तो डिवाइडिंग का हमें पता होता पता है कि इसका अर्थ होता है अलग करना, विभाजित करना। तो ब्रेकिंग भी इसका सिनोनिम्स हो गया, इसका अर्थ भी होता है किसी चीज़ को तोड़ना, अलग करना, तो ये होगा नहीं, सिनोनिम्स है इसका, हमें Antonyms फाइंड आउट करना है, तो ए ऑप्शन नहीं होगा। बी ऑप्शन है कनेक्टिंग मीन्स किसी को जोड़ना, तो ये इसका आंसर हो सकता है। तीसरा ऑप्शन है सी डिटेचिंग। डिटेचिंग मीन्स होता है किसी को अलग करना, विभाजित करना, तो ये भी सिनोनिम्स हो गया, इसका आंसर नहीं होगा। पार्टिंग मीन्स भी होता है किसी को अलग करना, तोड़ना, तो ये भी इसका सिनोनिम्स हो गया, तो ये भी आंसर नहीं होगा। तो इसका एक ही, बाकी तीन सिनोनिम्स है, एक ही इसका Antonyms हमें दिख रहा है वो है कनेक्टिंग। कनेक्टिंग मीन्स होता है किसी को जोड़ना, तो इसका आंसर है वो बी हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, सिग्रीगेट। सिग्रीगेट हमें इसका Antonyms बताना है। देखिए सिग्रीगेट मीन्स होता है to separate one group of people और thing from from the rest. देखिए हम तो व्यक्तियों या वस्तुओं के एक समूह को दूसरे से अलग करना इसका अर्थ होता है। तो देखते हैं कौन सा इसका Antonyms होगा। एल्यूड मीन्स होता है कि किसी की ओर संकेत करना, इशारा करना, तो ये इसका आंसर नहीं होगा। इंटीग्रेट मीन्स होता है किसी चीज़ को जोड़ना, तो इसका आंसर हो सकता है। इम्प्लीकेट मीन्स होता है यह दिखाना कि व्यक्ति कुकर्म में लिप्त है, इसको हम क्या कहेंगे, इम्प्लीकेट कहेंगे। To show that somebody is involve in the crime, और यह दिखाना कि व्यक्ति कुकर्म में लिप्त है, तो ये भी इसका आंसर नहीं होगा। अगला है कोरिलेट। कोरिलेट मीन्स किसी चीज़ को जोड़ना, किसी से संबंध दर्शाना, तो इसका आंसर हो जाएगा बी इंटीग्रेट।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, रिवील। रिवील का हमें बताना है कि इसका सिनोनिम्स क्या होगा, Antonyms क्या होगा, सॉरी रिवील्स का हमें Antonyms बताना है। तो रिवील मीन्स होता है इंजॉय योर सेल्फ और enjoy oneself in a lively and noisy way, यानी जीवित रूप से शोर उल्लास के साथ किसी चीज़ को जीना, इंजॉय करना, आनंद लेना, तो उसको हम रिवील बोलते हैं। तो देखते हैं इसका कौन सा Antonyms होगा। एप्रिसिएट मीन्स होता है किसी चीज़ को प्रशंसा करना, तो ये भी नहीं होगा। रिजॉइस मीन्स भी होता है प्रसन्नता, खुशी, आनंद, तो इसका आंसर नहीं होगा बी, क्योंकि ये सिनोनिम्स हो गया है, तो इसको हमें Antonyms देखना है। मोर्न, मोर्न हो सकता है कि शोक मनाना, दुख मनाना, तो इसका आंसर हो सकता है। इंजॉय भी हो गया आनंद, तो इसका आंसर सी हो जाएगा, मोर्न। मोर्न मीन्स दुख या शोक मनाना किसी चीज़ का। रिवेल मीन्स आनंद, आनंद उठाना किसी चीज़ का, प्रसन्नता करना, खुश होना। मोर्न यानी दुख मनाना, शोक मनाना किसी चीज़ का, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन 20 है हमारा, डाउन कास्ट। डाउन कास्ट का हमें Antonyms बताना है, तो चलिए देखते हैं। पहला ऑप्शन है डिसअपॉइंटेड। डिसअपॉइंटेड मीन्स होता है किसी चीज़ के प्रति निराश होना, हताश होना। दूसरा है डिस्ट्रेस। डिस्ट्रेस मीन्स होता है दुखी होना। सक्सेसफुल सफल होना। चीयरफुल मीन्स प्रसन्न होना। तो डाउन कास्ट मीन्स होता है सैड एंड विदाउट होप, यानी जो उदास हो उसके लिए हम डाउन कास्ट बोलते हैं। तो इसको हमें Antonyms देखना है। तो डिसअपॉइंटेड ये तो इसका सिनोनिम्स हो गया, डिस्ट्रेस भी सिनोनिम्स हो गया, सक्सेसफुल होगा नहीं, चीयरफुल हो जाएगा इसका आंसर। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, चीयरफुल। चीयरफुल मीन्स होता है कि प्रसन्न होना, खुश होना, तो इसका आंसर डी होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 है। देखिए फ्रेंड्स, कॉन्सिएटेड। कॉन्सिएटेड का हमें बताना है कि कौन सा Antonyms होगा। देखिए कॉन्सिएटेड मीन्स होता है घमंडी, अहंकारी, दम्भी। तो देखिए पहला ऑप्शन है मोडेस्ट, विनम्र, तो इसका आंसर हो सकता है। प्राउड मीन्स होता है कि जो आ, जिस पर जिसमें भी घमंड हो, अहंकार हो, उसको हम प्राउड बोलते हैं। सुपीरियर भी मीन्स होता है जो अपने आप को श्रेष्ठ समझे, तो ये भी सिनोनिम्स हो गया, ये भी नहीं होगा। When means होता है व्यर्थ, बेकार, तो ये भी इसका Antonyms नहीं, Antonyms नहीं होगा। तो इसका Antonyms जो होगा, इसका जो आंसर होगा वो ए ऑप्शन मोडेस्ट हो जाएगा। मोडेस्ट मीन्स होता है विनम्र और कोइंस्टेट मीन्स होता है घमंडी, तो इसका जो अपोजिट हो गया वो क्या, मोडेस्ट हो गया, तो इसका आंसर ए होगा। तो देखिए फ्रेंड्स अगला हमारा जो क्वेश्चन है 22, कंफर्ट। कंफर्ट का हमें Antonyms बताना है। कंफर्ट मीन्स होता है आराम, सुविधाजनक। तो लग्जरी इसका सिनोनिम्स हो गया, तो लग्जरी मीन्स भी होता है आरामदायक, सुविधाजनक, तो इसका सिनोनिम्स हो गया ये, तो ए ऑप्शन इसका आंसर नहीं होगा। हैप्पीनेस मीन्स खुशी, तो ये भी इसका आंसर नहीं होगा।
इंजॉयमेंट मीन्स होता है आनंद होना, किसी चीज़ का सुविधा होना, लाभ उठाना, किसी चीज़ का आनंद लेना, इंजॉय करना, ये भी इसका आंसर नहीं होगा। इसका आंसर डी हो जाएगा, डिसकंटेंटमेंट। डिसकंटेंट मीन्स होता है किसी से संतुष्ट नहीं होना, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन 23 है हैसल्ड। हैसल्ड का हमें Antonyms बताना है। देखिए हैसल्ड मीन्स होता है टू एनॉय समबडी, मीन्स किसी को परेशान करना। तो एनॉयड तो इसका सिनोनिम्स हो गया, एनॉयड मीन्स होता है किसी को परेशान करना, तो ये तो सिनोनिम्स हो गया, ये आंसर नहीं होगा। रिलैक्स्ड मीन्स आराम से, तो ये इसका आंसर हो सकता है। वरीड मीन्स होता है चिंतित, परेशान होना, तो ये भी इसका सिनोनिम्स हो गया, इसका आंसर नहीं होगा। D option stressed, stressed means होता है दुखी होना, परेशान होना, तो ये भी इसका सिनोनिम्स होगा, ये भी आंसर नहीं होगा। तो हैसल्ड का जो आंसर हो जाएगा, Antonyms होगा, वो रिलैक्स्ड हो जाएगा, तो इसका आंसर बी होगा। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन 24 है फेलेसी। फेलेसी का हमें Antonyms बताना है। फेलेसी मीन्स होता है ए फॉल्स बिलीफ और रॉन्ग आइडिया, मीन्स झूठा विश्वास या भ्रामक विश्वास। तो पहला ऑप्शन है ट्रिक। ट्रिक मीन्स होता है धोखा, तो इस ये इसका आंसर नहीं होगा। और ट्रूथ मीन्स होता है सच्चाई, तो इसका आंसर हो सकता है। फ्ला मीन्स भी होता है दोष, त्रुटि, तो ये भी इसका आंसर नहीं होगा। चीट मीन्स होता है किसी को धोखा देना, तो ये भी इसका आंसर नहीं होगा। तो इसका आंसर बी हो जाएगा, ट्रूथ। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन 25 देखते हैं। अगला क्वेश्चन है एंजाइटी। एंजाइटी का हमें Antonyms बताना है। देखिए एंजाइटी मीन्स होता है परेशानी, चिंता, तो इसका जो सिनोनिम्स, इसका Antonyms क्या होगा देखते हैं। पहला ऑप्शन है सर्टेनिटी मीन्स निश्चितता होना, तो अगर निश्चितता तो इसका आंसर हो सकता है। रेस्टलेसनेस मीन्स होता है बेचैनी होना, किसी चीज़ की घबराहट होना, उसको हम रेस्टलेसनेस बोलते हैं। अगला ऑप्शन है नर्वसनेस। नर्वसनेस मीन्स भी यही होता है घबरा घबराहट होती है, परेशानी होती है, चिंता होती है, तो ये भी नहीं होगा। पैनिक भी यही होता है कि इसमें क्या होती है, घबराहट हो जाती है, एंजाइटी हो जाती है, परेशानी हो जाती है। इसका आंसर ए हो जाएगा सर्टेनिटी। सर्टेनिटी मीन्स निश्चितता होना, किसी चीज़ की घबराहट नहीं होना, परेशानी नहीं होना। तो 25 का आंसर ए होगा, सर्टेनिटी।